तो लास्ट वीडियो में हमने Python में असाइनमेंट ऑपरेटर्स पढ़ा था और मैंने कहा था कि आपको इसके बारे में अभी बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगाना है। वो इसलिए क्योंकि अगर आप असाइनमेंट ऑपरेटर का बेसिक पता है आपको, अगर आप मेरा पिछले वीडियो देखें तो मैंने उसमें अच्छे से समझाया है कि असाइनमेंट ऑपरेटर का मतलब होता है किसी भी वैल्यू को वेरिएबल में असाइन करना, है ना। मतलब दो चीजें कंफर्म होंगे, वैल्यू और वेरिएबल्स, क्योंकि वैल्यू जो असाइन होगा वो वेरिएबल्स में ही होगा, तो वेरिएबल होना तय है, है ना। तो जैसे कि अगर आप लिखते हो x is equal to three, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि x नाम का एक कंटेनर क्रिएट होगा, एक वेरिएबल क्रिएट होगा और उसमें क्या हो जाएगा, थ्री असाइन हो जाएगा। ये जो थ्री है वो क्या हो जाएगा, इसमें असाइन हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे थ्री असाइन हो गया, राइट। अभी ये जो है इक्वल टू, ये एक सिंपल असाइनमेंट ऑपरेटर है। इसी तरीके से और भी बहुत सारे असाइनमेंट ऑपरेटर हैं, आप नीचे देख रहे होंगे। लेकिन आप सब में अगर देखेंगे तो यहाँ पे इक्वल टू से पहले कुछ और भी चीज है, मतलब इक्वल टू है कंफर्म, है ना। यहाँ पे आप देखें सभी में इक्वल टू है। इसका मतलब क्या होता है, तो मैंने समझाया था कि अगर कोई ये लिख रहा है कि x plus equal to three, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि x में थ्री ऐड हो जाए और फिर x में ही असाइन हो जाए। इसका मतलब ये हुआ कि आप ऐसे इसको लिख सकते हो x is equal to x plus three, मतलब आप ऐसे लिखते या फिर ये डायरेक्ट ऑपरेटर यूज करके आप इस तरीके से शॉर्टकट ऐसे लिख सकते हो। मतलब इसका एक अल्टरनेट तरीका है ये लिखने का, है ना। तो ये जो प्लस इक्वल टू है ये क्या है, x में थ्री को ऐड कर दो, मतलब ये जो वेरिएबल है उसमें थ्री को ऐड कर दो और जो रिजल्ट है उसको x में ही असाइन कर दो। तो अगर आपने ये लाइन शुरू में लिखा है x इक्वल टू थ्री, तो थ्री होगा पहले x में, है ना। अब आप क्या कर रहे हो, थ्री प्लस थ्री कर रहे हो सिक्स, और सिक्स को असाइन करवा रहे हो फिर से x में, मतलब यहां से ये थ्री हट जाएगा और यहां पे क्या आ जाएगा सिक्स। तो जितने भी ऑपरेटर हैं आप देख रहे होंगे यहाँ पे minus equal to, multiply equal to, तो ये सब क्या है, पहले माइनस होगा उसके बाद इक्वल मतलब असाइन हो जाएगा, है ना। फिर मल्टीप्लाई इक्वल टू है, इसका मतलब ये हुआ कि पहले क्या होगा, पहले वैल्यू मल्टीप्लाई होगा, देन उसी वेरिएबल में वैल्यू असाइन हो जाएगा। तो ये सब के बारे में हम जानते हैं, पहले ये सॉल्व होगा और सॉल्व होकर जो रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट उसी वेरिएबल में असाइन हो जाएगा। बट अभी तक हमने इसके बारे में नहीं पढ़ा है। अगर आप इसके बारे में आप देखोगे तो अभी तक मैंने इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया। तो अगर आप इसके बारे में जान जाओगे उसके बाद यही चीज सॉल्व होगा और फिर जो रिजल्ट आएगा वो उसी वेरिएबल में असाइन हो जाएगा, जैसे यहाँ पे हो रहा है, है ना। तो उम्मीद है आप मेरा पिछले वीडियो देखे होंगे Python में असाइनमेंट ऑपरेटर क्या होता है, तो वहां पे आप अच्छे से क्लियर हो जाओगे। अगर नहीं देखा है तो आप जाकर के प्लेलिस्ट में चेक करें, वो चीज अच्छे से मैंने समझाया है। आज के क्लास में हम लोग देखने वाले हैं Python में कंपैरिजन ऑपरेटर्स क्या होता है ना। कंपैरिजन ऑपरेटर के बारे में हम लोग समझने वाले हैं। तो कंपैरिजन ऑपरेटर्स का काम क्या है, कंपेयर करता है, दो वैल्यू में क्या करता है, कंपेयर करता है। और कंपेयर करने के बाद एक बात आप समझ लें कि कंपैरिजन ऑपरेटर में हमेशा जो आउटपुट आता है वो दो आउटपुट आता है, ट्रू और फॉल्स, है ना। ट्रू आएगा या तो आउटपुट फॉल्स आएगा, ये दो चीज हमेशा आउटपुट में आता है, ये दो के अलावा कुछ भी नहीं आएगा कंपैरिजन ऑपरेटर में, ठीक है। अब ट्रू कब आएगा और फॉल्स कब आएगा, बात को समझे। देखिए मैं आपको ना थोड़ा सा आपके बचपन के दिनों में ले चलता हूं।
और जब आप स्कूल के दिनों में थे तो वहाँ पे आपको बच्चा में एक क्वेश्चन दिया जाता था कि ग्रेटर देन लेस देन आपको डिसाइड करना है है ना? तो क्या किया जाता था? थ्री एक बॉक्स बन गया और यहाँ पे कोई फाइव लिख दिया है है ना? और यहाँ पे आपको greater than less than equal to इस तरीके से यहाँ पे सिंबल यहाँ पे भरना पड़ता था। तो यहाँ पे अगर आपने ये भरा, ध्यान से देखिए, अगर आपने ये भरा तो फाइव ग्रेटर देन है ना मतलब जिधर मुँह खुला रहता है उधर बड़ा होना चाहिए, है ना? तो फाइव बड़ा है तो फाइव की ओर देखो यहाँ पे मुँह खुला हुआ है है ना? मैं आ, मतलब कह सकते हैं कि लोकल लैंग्वेज में मैं इस चीज़ को समझा रहा हूँ, आप समझ जाओ, बस इतना काफ़ी है। तो यहाँ पे ये चीज़ देखो, ये सही है, ये सही है या गलत? अगर टीचर चेक करेगा तो ये सही है ना, तो ये सही है इसीलिए ये ट्रू देगा, बात को समझे। तो ये जो आउटपुट आएगा ये क्या आएगा? ट्रू आएगा, राइट। अब अगर कोई ऐसा लिखा था जैसे कि थ्री ग्रेटर देन सेवन, अब ये तो अगर किए हो आपने तो फिर क्या करेगा टीचर, इसको कर देगा फॉल्स, मतलब ये गलत है। तो यहाँ पे आउटपुट क्या आएगा? फॉल्स आएगा। तो उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा, है ना। तो ये दो ऑपरेटर आपको समझ में आ गया होगा, ये और ये, है ना। उसके बाद ये डबल इक्वल टू क्या है? डबल इक्वल टू इक्वलिटी को चेक करता है। जैसे कि अगर आपने लिखा है फाइव डबल इक्वल टू फाइव, तो ना आपको क्या करना है, ये जो कॉम्पेरिजन ऑपरेटर है ना उसमें आपको खुद से क्वेश्चन करना है, खुद से क्वेश्चन करना है कि क्या ये सही है। तो five equal to equal to five, तो इक्वल टू देखिए यहाँ पे डबल इक्वल टू जो है ना वो इक्वलिटी को चेक करता है, मैं बार बार बोल रहा हूँ। तो सिंगल इक्वल टू और डबल इक्वल टू सेम नहीं है। सिंगल इक्वल टू का काम है वेरिएबल में वैल्यू असाइन करना, उसमें स्टोर करना, और डबल इक्वल टू क्या करता है, दो वैल्यू के बीच में इक्वलिटी को चेक करता है। तो यहाँ पे five equal to equal to five, क्या पांच पांच के बराबर है? हाँ सही बात है। और अगर सही बात है, अगर ट्रू है तो आउटपुट क्या मिलेगा आपको? ट्रू मिलेगा। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा ये चीज, डबल इक्वल टू, है ना। अब अगर कोई ऐसा लिख देता है कि three double equal to four, तो क्या तीन चार के बराबर है? नहीं है ना, तो ये तो फॉल्स हो गया। तो इसका जो आउटपुट आएगा वो क्या आएगा? फॉल्स आएगा, राइट। इसका आउटपुट क्या आएगा? फॉल्स आएगा। अगर आपने ऐसा लिखा है कहीं पे तो इसका आउटपुट क्या आएगा? फॉल्स आएगा, है ना। तो ये चीज समझ में आ गया। अब देखिए एक और है यहाँ पे नॉट इक्वल टू, इसको क्या पढ़ते हैं? नॉट इक्वल टू, है ना। तो नॉट इक्वल टू क्या करता है, बराबर नहीं होगा तब ट्रू देगा और बराबर होगा तो फॉल्स देगा, है ना। मतलब आप क्वेश्चन राइज करो ना, देखो क्वेश्चन कैसे राइज करना है, three not equal to four. अब अपने आप से एक क्वेश्चन राइज करो, क्वेश्चन पूछो अपने आप से कि तीन चार के बराबर नहीं है, ऐसा इसका मतलब तो यही हुआ ना कि तीन चार के बराबर नहीं है। हाँ बिल्कुल सही बात बोल रहा है, ये सही बात बोल रहा है कि तीन जो है चार के बराबर नहीं है, तो यहाँ पे ये ट्रू देगा। क्या देगा? ट्रू। तो आउटपुट क्या आएगा? ट्रू आएगा, राइट। अब अगर कोई ऐसा लिख दे कि three not equal to three, अब ये बात बताओ, ये तो सरासर गलत बात हुआ ना कि यहाँ पे क्या बोल रहा है, ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि तीन जो है ना वो तीन के बराबर नहीं है, लेकिन ये बात गलत है, ये फॉल्स हो जाएगा। तीन जो है तीन के बराबर था, बट ये बोल रहे हैं नहीं है, है ना। तो ये क्वेश्चन आपको करना है अपने आप से। उसी तरीके से आप इसमें भी क्वेश्चन कर सकते हो, जैसे कि अगर कोई लिख दिया थ्री ग्रेटर देन टू, तीन दो से बड़ा है, हाँ सही बात है, और अगर सही बात है तो फिर ये इसका आउटपुट क्या आएगा, ट्रू आएगा, है ना। तो मैं जो भी बता रहा हूं आपको एक एक एग्जाम्पल आपको समझना है। तो उम्मीद है कि ये सारा ऑपरेटर समझ में आ गया होगा। अभी ये दो ऑपरेटर समझना है आपको, ये दो ऑपरेटर है ना। अभी ये दो ऑपरेटर क्या करेगा, इसमें ना ये है ग्रेटर देन और इक्वल टू, मतलब या तो बड़ा होना चाहिए या बराबर होना चाहिए, और फिर इसमें क्या है, या तो लेस देन होना चाहिए या तो इक्वल टू होना चाहिए, है ना। देखिए मैं बता रहा हूं इसको अच्छे से समझा करके, ठीक है। देखिए अगर यहां पे मैं ऐसे लिखता हूं थ्री ग्रेटर देन थ्री, तो ये तो फॉल्स बात है ना, मतलब ये तो गलत बात है, थ्री ग्रेटर देन थ्री नहीं है, इक्वल है। तो अगर आप ये लिखते हो तो इस केस में आपको आउटपुट क्या मिलेगा बताइए, इस केस में आपको आउटपुट मिलेगा फॉल्स, है ना। तो देखिए आप क्या चाहते हो मैं बता रहा हूं, आप चाहते थे कि ये जो पहला वाला वैल्यू है ना वो इससे ग्रेटर हो या फिर इक्वल हो, तो दोनों केस में क्या दे हमें आउटपुट, हमें ट्रू दे। तो आपको ऐसा लिखना है, ध्यान से देखिए कैसे, three greater than equal to three. अब इससे क्या होगा, इससे होगा ये कि ये जो पहला वाला वैल्यू है ना वो या तो देखिए ये वाला, मतलब यहां पे दो ऑपरेटर है, आप ऐसा समझ लें, एक ग्रेटर देन और एक तो इक्वल टू। अब ये दोनों में से कोई भी ट्रू हुआ ना तो आउटपुट ट्रू आएगा। तो ये जो थ्री है, पहला वाला जो थ्री है, इसको आप भूल जाएं, ये जो इक्वल टू दिया हुआ है ना इसको भूल जाएं आप। तो ये थ्री इस थ्री के, इस थ्री से बड़ा है, मतलब इसका मतलब तो यही होगा ना, अगर ये ऑपरेटर देखें हम, ये ग्रेटर देन वाला, तो इसका मतलब तो यही है, बट ऐसा नहीं है, ये फॉल्स दे रहा है। लेकिन ये जो इक्वल टू है ना, ये इक्वलिटी को चेक करता है। तो क्या तीन तीन के बराबर है? हाँ है। तो दोनों में से कोई भी अगर ट्रू होता है, मतलब या तो बड़ा होता है या फिर इक्वल होता है, तो इस केस में आपको क्या मिलता है आउटपुट, आउटपुट मिलता है आपको ट्रू, राइट। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। उसी तरीके से अगर मैं ये लिखता हूं five less than equal to seven, right. अब देखिए यहां पे दो ऑपरेटर हैं, एक तो या तो लेस देन होना चाहिए या फिर इक्वल टू होना चाहिए, दोनों में से कोई भी अगर ट्रू हुआ तो ट्रू आएगा, ठीक है। तो यहां पे इक्वल टू तो नहीं है, फाइव इक्वल टू सेवन तो नहीं है, है ना, बराबर तो नहीं है। तो इस केस में क्या मिलेगा, इस केस में तो फॉल्स मिलना चाहिए। लेकिन यहां पे आप इस ऑपरेटर को देखें ना, इस ऑपरेटर का मतलब क्या है कि सेवन बड़ा होगा फाइव से, और ये बात सही है। और ये बात अगर सही है तो मैंने बोला कि दोनों में से अगर कोई एक बात भी सही होगा तो आउटपुट क्या आएगा, आउटपुट आएगा आपका ट्रू, है ना। तो इस तरीके से ये ऑपरेटर काम करता है। तो फिर से मैं बताता हूं, ये डबल इक्वल टू इक्वलिटी को चेक करता है, अगर दोनों वैल्यू इक्वल है तो ट्रू देगा, दोनों वैल्यू इक्वल नहीं है तो फॉल्स देगा। ये नॉट इक्वल टू चेक करता है, बराबर नहीं होना चाहिए, अगर बराबर नहीं है तो ट्रू देगा, बराबर है तो फॉल्स देगा।
ये जो है ग्रेटर देन को चेक करता है, वैल्यू अगर ग्रेटर देन है, पहला वैल्यू अगर ग्रेटर देन है आ, दूसरे वैल्यू से, तो यहाँ पे ट्रू देगा, अदरवाइज फॉल्स देगा। ये जो है लेस देन को चेक करता है, मतलब पहला वैल्यू छोटा होना चाहिए, दूसरा वैल्यू जो है इस साइड वाला वैल्यू क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, तब क्या होगा, यहाँ पे आउटपुट ट्रू आएगा। ये क्या करता है, ग्रेटर देन होना चाहिए इधर वाला वैल्यू, इस साइड वाला वैल्यू या तो ग्रेटर देन होना चाहिए या फिर इक्वल होना चाहिए इस वैल्यू से, राइट। तब जाकर के ये क्या देगा, ट्रू देगा। मतलब दोनों में से कोई एक भी ट्रू हुआ तो ट्रू होगा, है ना। इसमें भी सेम चीज, ये दोनों ऑपरेटर्स में से कोई भी एक ऑपरेटर अगर ट्रू होता है तो क्या होगा, आपका आउटपुट जो है वो ट्रू आएगा, है ना। तो चलिए थोड़ा प्रैक्टिकल देख लेते हैं। तो मैं ओपन करता हूं अपना पाईचार्म और यहाँ पे हम लोग कोड लिखते हैं ना। तो ध्यान से देखिएगा, मैं प्रिंट करा रहा हूं, मैं प्रिंट करा रहा हूं three greater than two, three greater than one. अब इस केस में क्या मिलेगा, क्वेश्चन अराइज करें ना, थ्री ग्रेटर देन वन, तीन जो है एक से बड़ा है, हाँ सही बात है। और अगर सही बात है तो मैं इसको सेव करके रन करता हूं, यहाँ पे ट्रू आना चाहिए। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे ये ट्रू दे रहा है आउटपुट, देखिए ट्रू दे रहा है ना। आप एक्चुअली में क्या करवा रहे हो, प्रिंट करा दो, प्रिंट करवा दो, प्रिंट करवा रहे हो ना, क्या थ्री ग्रेटर देन वन। तो ये जो आउट, ये क्या कौन सा ऑपरेटर है, ये ये कंपैरिजन ऑपरेटर है, कंपेयर करके या तो ट्रू देगा या फिर फॉल्स देगा। तो यहाँ पे ट्रू दिया क्यों, क्योंकि ये बात सही था, राइट। अब चलिए, अभी मैं ग्रेटर देन कर दिया, मैं इसको लेस देन करता हूं, तो थ्री लेस देन वन, ऐसा बात तो बिल्कुल भी सही नहीं है, ये गलत है। और अगर ये गलत है तो आउटपुट में आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा फॉल्स। अगर आपको टीचर ये क्वेश्चन दिया होता तो ये फॉल्स कर देता ना, ये गलत कर देता, अगर आपने ये साइन दिया है बीच में तो। तो यहाँ पे आप आउटपुट देखेंगे ये फॉल्स आ रहा है, राइट। चलिए ये हो गया। अब डबल इक्वल टू, इसको मैं दिखाता हूँ, ये क्या करता है, इक्वलिटी को चेक करता है, दोनों बराबर होना चाहिए। तो अगर मैं इसको रन करता हूँ सेव करके, तो यहाँ पे ये फॉल्स दे रहा है। फॉल्स इसलिए दे रहा है क्योंकि तीन एक के बराबर नहीं है ना। अगर आप तीन यहाँ पे लिखते हो तो आपको क्या मिलेगा, ट्रू मिलेगा, है ना, क्योंकि तीन तीन के बराबर है। हाँ ये सही है। हाँ इसके बाद क्या है, not equal to. Not equal to क्या करता है, नॉट इक्वल टू मतलब ये दोनों वैल्यू बराबर नहीं होना चाहिए। मतलब ये क्या बोल रहा है, स्टेटमेंट को आप देखें, ये बोल रहा है कि तीन तीन के बराबर नहीं है, तीन जो है तीन के बराबर नहीं है, ये नॉट इक्वल टू है ना। तो ये बात तो गलत है, तीन तीन के बराबर था, बट ये बोल रहा है नहीं है, तो नहीं है, अगर ऐसा बोल रहा है तो फिर ये गलत बात बोल रहा है और यहाँ पे ये फॉल्स देगा, राइट। हाँ ये कब ट्रू देगा, ये जब फोर देगा। ये क्या बोल रहा है, अब बोल रहा है कि तीन जो है चार के बराबर नहीं है, हाँ बात सही है, नहीं है बराबर। तो अगर अब आप इसको रन करोगे तो यहाँ पे आपको ट्रू मिलेगा। चलिए बहुत बढ़िया, ये भी आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद क्या है, three greater than equal to five, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो तीन है ना, ये पांच से बड़ा होना चाहिए या फिर उसके बराबर होना चाहिए, मतलब या तो बड़ा होना चाहिए या फिर बराबर होना चाहिए, दोनों में से कोई एक होना चाहिए, तब ट्रू मिलेगा, है ना। तो मैं इसको सेव करता हूं, सेव करके मैं रन करता हूं तो यहाँ पे ये फॉल्स देगा। क्यों? क्योंकि ये तीन ना ही फाइव से बड़ा है, मतलब ये भी फॉल्स हो गया, और ये जो तीन है ये पांच के बराबर भी नहीं है, मतलब ये भी फॉल्स हो गया। फॉल्स फॉल्स दोनों हो गया तो फिर फॉल्स मिलेगा, है ना। तो दोनों में से कोई एक भी ट्रू होना चाहिए तब आपको ट्रू मिलेगा। तो यहाँ पे अगर मैं लिख देता हूँ फाइव, तो अब मैं अगर सेव करके रन करता हूँ तो यहाँ पे ये ट्रू देगा। क्यों? क्योंकि ये जो पांच है ये पांच से बड़ा तो नहीं है लेकिन बराबर जरूर है, तो ये बराबर वाला ट्रू हो गया है ना। चलिए अगर आप यहाँ पे कोई बड़ा वैल्यू भी दे देंगे फिफ्टी, तो अभी भी क्या हो जाएगा, ये ट्रू होगा। क्यों? क्योंकि ये फिफ्टी बड़ा है फाइव से, है ना। तो ये वाला कंडीशन जो है वो ट्रू हो जा रहा है, राइट। चलिए अभी मैं इसको पलट देता हूं, तो यहाँ पे क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो फाइव है ना ये फिफ्टी से बड़ा होना चाहिए था, है ना, या फिर क्या होना चाहिए था, इक्वल होना चाहिए था। दोनों में से कोई एक भी होता तो फिर आपको क्या मिल जाता, तो फिर आपको मिल जाता ये ट्रू। बट ऐसा नहीं है, है ना। ये जो फाइव है ना ही ये फिफ्टी के बराबर है और ना ही ये फाइव फिफ्टी से बड़ा है। तो यहाँ पे अगर मैं सेव करता हूँ, रन करके दिखाता हूँ, तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं कि यहाँ पे ये फॉल्स दे रहा है, है ना। तो ये था हमारा पूरा का पूरा कंपैरिजन ऑपरेटर्स, जो कि मैंने आपको इस तरीके से समझाया। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, और अगर आपको समझ में आया तो आप वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और प्लेलिस्ट को जाकर के जरूर विजिट करें, क्योंकि वहां पे हर दिन Python से रिलेटेड वीडियो आ रहे हैं और मैं कोशिश कर रहा हूं कि Python को जल्द से जल्द मैं आपको कंप्लीट करवा दूं, है ना। तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप कर लें। Okay, thank you.